नेताओं के सामने। बबेली जी जो हैं, पीयूष बबेली जी यहाँ बैठे हुए हैं, ये न केवल एक पत्रकार हैं लेकिन इतिहासकार भी हैं। मैं चाहूंगा पीयूष बबेली जी से कि वो हिंदी में अनुवादित एक्सट्रैक्ट सावरकर का, जहां उन्होंने हिंदू और हिंदुत्व में फर्क किया है, जहां कहा है कि हिंदुत्व का हिंदू सिख धर्म से कोई लेना देना नहीं है, वो इन सब के पास होना चाहिए। और दूसरा, जहां उन्होंने कहा है कि गौमांस खाना चाहिए, उसमें कोई ऐतराज नहीं, वो भी इनके पास होना चाहिए, सबके पास। और जब भी कोई सावरकर की बात आए तो संगियों के सामने दिखा देना, तुम्हारे सावरकर जी ये कहते थे। बात यही है, इनसे डरो मत, इनसे जो डरा सो मरा। आर पार की लड़ाई है। दो हज़ार चौबीस के लिए हमारी ये योजना है, जैसा कि इन्होंने बताया कि साहब आर एस एस वाले केवल कानाफूसी करते हैं, ना तो आंदोलन करते, ना प्रदर्शन करते, ना रैली करते, ना विपक्ष में रहते हुए ना कभी डंडा खाते, ना जेल जाते। उल्टा हम लोगों को समझाने आ जाते हैं। मुझे भी बहुत समझाया गया, मैं सब सत्तर इकहत्तर के अंदर किसी पार्टी में नहीं था, तो कुशाभाऊ ठाकरे जी भी आए, कैलाश सारंग जी मुझे दौरे पे ले गए, राजमाता सिंधिया ने भी मुझसे कहा कि जनसंघ में चले जाओ। हमने उनकी किताबें पढ़ी, नेहरू जी को पढ़ा, गांधी जी को पढ़ा, रामधारी सिंह दिनकर जी को पढ़ा। बात को समझ में आई नहीं, क्योंकि भाई बचपन से हमने तो, मैं उस परिवार से हूं कि मेरे पिताजी सन चालीस में उन्होंने खादी पहनना शुरू कर दिया था गांधी जी के साथ, कि कांग्रेस विचारधारा में रहते थे, मेंबर थे कांग्रेस के। और सन चालीस में ही इकतालीस में हमारे घर के मंदिरों पर दलितों का प्रवेश उन्होंने करा दिया था उस समय।